क्वेश्चन है कि युद्ध से, जो युद्ध होते हैं उससे जंगल क्यो प्रभावित होते हैं, अर्थात कैसे प्रभावित होते हैं जंगल युद्ध होने से। तो क्या है, युद्ध के कारण निम्नलिखित प्रकार से जंगल प्रभावित होते हैं। किस तरह से जंगल प्रभावित होते हैं जब युद्ध होता है, तो देखते हैं। युद्ध के समय क्या होता है, सैनिकों के ज़रूरतों को पूरा करने के लिए, जो भी सैनिक के सामान की ज़रूरत है उसे पूरा करने के लिए अधिक मात्रा में पेड़ काट दिए जाते हैं, तो जंगल प्रभावित होगा ही। अगर युद्ध नहीं होता, सैनिकों के लिए सामान नहीं दिया जाता, तो शायद जंगल नहीं काटे जाते। कभी-कभी युद्ध में भस्म करो भागो, भस्म करो भागो नीति अपनाते हैं, यानी भस्म कर दो जंगल को और भाग जाओ, जिससे क्या है कि दुश्मन जंगल, जलते हुए जंगल से पार नहीं हो पाता। तहत पूरे जंगल में आग लगा दी जाती है, तो इससे क्या होता है, जंगल पूरा जल जाता है। अगला किस तरह से होता है प्रभावित, तो युद्ध के समय अपने दुश्मनों को जंगल में ढूंढने के लिए कितने पेड़ पौधों को काट दिया जाता है। लोगों को लगता है कि एक देश को किसी जंगल में मेरा दुश्मन छिपा हुआ है, तो जाता है ढूंढने के लिए, तो इधर एक काट दिया, उधर एक पेड़ काट दिया, इस तरह से काटते काटते हर रास्ता साफ करते करते जाते हैं, तो इससे जंगल का पेड़ क्या होता है, कटते जाता है। युद्ध के समय जंगलों को कटवा कर उद्योगों का स्थापना किया जाता है। युद्ध के समय जंगल को कटवा कर उद्योगों का स्थापना किया जाता है ताकि क्या किया जा सके, सैनिक हथियार बनाया जा सके। बहुत सारे गांव वाले युद्ध के समय सरकार को फंस फंसा देख, यानी गांव के समय क्या, गांव के लोग क्या करते हैं, अरे सरकार युद्ध में फंस गया है, तो इससे क्या होता है, खेती के लिए भूमि का विस्तार करते हैं। अर्थात जंगल के समीप जितने भी रहते हैं किसान, वो क्या करते हैं, पेड़ पौधों को काट कर वहाँ पे खेती के लिए भूमि साफ करते हैं। तो इस तरह से युद्ध से क्या होता है, जंगल नष्ट होता है, काफ़ी प्रभावित होता है। तो युद्ध अगर ना होता तो शायद जंगल बचता, और युद्ध होता है तो जंगल बर्बाद होता ही है, चाहे जिस तरह से भी बर्बादी हो, लेकिन बर्बाद होता है।